तो फाइनली वाट्स अप पर वीडियो आगी जिसमें आपको बताने वाला हूँ वाट्स अप के टोप 10 खतरनाग वा नहीं खतरनाग तो नहीं कह सकते हैं टोप 10 फीचर जो एकदम लेटेस्ट हैं और बहुत जादा यूसफुल है हो सकता है आप इन 10 में से कुछ फीचर जानते हो और उनको यूज ना करते हो जबकि वह काफी जादा यूसफुल है वीडियो के स्टार्ट करते हैं मेरा नाम है इमरान और आप देख रहे हैं हमारा स्टार्ट करते हैं पहले फीचर से कस्टम डिलेटेट मेडिया फाइल इसके लिए आपको जाना है अपने वाटसटाप की सेंटिंग में उसके बाद जाना डेटा एंड स्टॉरेज ही योसेज में यहां पर आप क्लिक करके यह देखिए कि जो आपके फोन में स्टॉरेज स इसके बाद आप यहां पर कस्टम उन सभी फाइल को सेलेक्ट कर सकते हैं आप चाहते हैं कि सिर्फ फोडू ही यहां पर रहें और बाकी वीडियो जो है वो डिलेट हो जाए तो आप उसी के हिसाप से ही जो जो चीज़ आप डिलेट करना चाहते हैं उन्हीं फाइल को आप स अपने वाटसप को भी थोड़ा लाइट रख सकते हैं इसके बाद नमबर टू जब आप किसी को भी फोडू या फिर वीडियो सेंड करते हैं यहां पर आपको इमोजी अटेच्ट का एक फीचर मिल जाता है इस पर आप किलिक कर दें तो पहले आपको यहां पर सिर्फ इमो यूसफुल हो सकता है इसके बाद नमबर थर्ड जो कि बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंड है कई लोगों ने मुझ से पूछा था कि वाटसप पर जब हम किसी को 30-40 MB की वीडियो फाइल भेजते हैं उसको हम औरिजिनल क्वालिटी में कैसे बेजें इसके लिए आपको जा बाद आपकी यह जो वीडियो फाइल यह बन जाएगी डोकुमेंट में अब इसको यहीं से ही आप अपने वाटसप पर किसी को भी सेंड करना चाहते हैं सेंड कर दीजिए उसके बाद बंदे को बोलिए कि फाइल मेनेजर में जाए और इसी फाइल को फाइंड करिए और इ उसी MB में जितना साइज होगा उतनी साइज में वो वीडियो पहुंच जाएगी याद रखिए सो MB से जादा आप नहीं भेज सकते हैं इसके बाद नमबर फॉर्थ पी आईपी मोड वाटसप पर काफी समय पहले आ गया था पी आईपी मोड जब भी आपके पास कोई इंस् पर कटेगी नहीं आप अपने वाटसप पर किसी भी कन्वर्शिशन में जंप हो जाएए वह वीडियो नहीं कटेगी या चाहें आप अपने वाटसप को ही हटा दीजिए किसी और पेच पर चले जाएए अपने फोन में लेकिन वह वीडियो आपकी चलती ही रहेगी तो यह एक PIP mode का ही एक latest update है जो शायद काफी लोगों को नहीं पता था नमबर 5 इस्टीगर add to favorite आप emoji पर किलिक करिए उसके बाद इस्टीगर पर किलिक करिए उसके बाद जो इस्टीगर है उनमें से आप किसी भी एक इस्टीगर पर tap and hold करिए यहाँ पर आपको यह feature मिलेगा एड का अब यहां से एड करके आप अपने उन फेबरेट इस्टिकर को जो आप जादा यूज़ करते हैं उनको आप फेबरेट लिस्ट में भी एड कर सकते हैं यह भी एक वाटसप का एक नया फीचर है जो शायद जादा लोगों को नहीं पता था नमबर सिक्स आपको एक नी लीकल से स्षच करके कई वी आप ला सकते हैं इसके या आप इमोजी पर किलिक करिए उसके बान लीक करें इसके यहा बाद आप आप सर्च का दिखता हुगा यह गयर her यही बीट सबाइब करेंगे वह गुगल ही आपको देगा आप किसी एक्टर सलमान खान या कैटरिन का किसी भी सर्च करेंगे वह गिफ फाइल आपको गूगल से मिलेगी आप किसी भी अपने फ्रेंड को सेंड कर सकते हैं जो काफी जादा यूस पुल है और आई थिंग बहुत कम लोग इसको जानते भी नेक्स्ट गुरूप इंविटेशन कई भाई लोगों ने बोला था कि यार हमें कोई भी गुरूप में एड कर देता इस चीज से हम कैसे बचे इसके लिए आपको जाना है अपने वाटसप की सेटिंग में उसके बाद जाना अकाउंट में इसके बाद जाना तो आप पहले उस मैसिज को फॉरवड कर दीजिए किसी को उसके बाद आप उस मैसिज पर टेप एंड होल्ड करिए और थ्री डॉट पर जाईए उसके बाद जाईए आप इंफो में वहां से आप यह जान सकेंगे कि इस मैसिज को कितनी बार फॉरवड किया जा चुका है और नाइन टेक्स्ट स्टाइल विदाऊड एंड इस्टार आप उस मैसिज को स्लक्ट कर influx करिये टेप औन होल करके उनस टेक्स को स्लेक्ट कर लीजे इसके बाद पर जाईए आप छाए बोल्ड में भेजप ब्हें सकते अपर किसी है धीना चाहलय उस मैसिज को आसानी आप उस मैसेज को भेज सकते हैं इस तरीके से यह भी एक फीचर कह सकते हैं और अब लास्ट एंट कई लोग क्या करते हैं रीड रिसिप्ट का फीचर यूज करके अपने बिलू टिक को हाइड करके रखते हैं ऐसे में वह बंदा हमारे मैसेज को रीड कर रहा है या नहीं कर चलता है तो इसके लिए हमें क्या करना है एक ओडियो किलिप हमें रिकोर्ड करके उसको सेंड कर देनी है अब उसके पाथ जब बेजे की बिना सुने तो वह रहे नहीं पाएगा जैसी वह बंदा उस ओडियो क्लिप को प्ले करेगा तो वह आपकी जो डॉल टिक थे वह बि यृइन फीचर कमेंट करके आप मुझे बताईए कि आपको इन मेंसे कौन – कौन से फीचर पता थे और कौन से नहीं पता थे फिलाल इस वीडियो में इतना ही उम्मेद करता हू deferfik मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए ऍट- skip ग